देश में कोरुना के 33,000 से ज़्यादा नए केस वो मिक्रान के केस की तादाव सत्रासौप के पार कोविट की रफ्तार में महराश्ट की हालत खराब एक दिन में 12,160 नए केस बंगाल में भी कोरुना विस्टोट 6,000 से ज़्यादा बिमार कॉलकता में एक तीहाई केस करनाटक में 1290 नए केस पॉजिटिविटी रेट भी 1,5 फीसिदी से उपर बिहाद में आज में कीश करेंगे एहन बैठा कोरुना के मदे नजर लग सकती है नई पापन्दिया दिली में कोरुना के नए केस 4,099 पॉजिटिविटी रेट हुआ 6,5 फीसिदे रविवार के मकाबले दिली में केस 28 फीसिदी बढ़े एक मौद दर्च दिली में फैला उमेक्रॉन नए केस में 81 फीसिदी उमेक्रॉन की केस मुंबई में कोरुना का विस्पोर्ट 8,82 नए केस दो मौद भी दर्च मुंबई में 90 फीसिदी मरीजों में लक्षन नहीं कत्र जन्वरी तक स्कूल बंद दिली में बढ़ता कोरुना का खत्रा सुबह 11 बजे DDMA की बैठक आगे के कदमों पर भोगा विचार सुखमा में CRPF के 38 जवानों को कोरुना कॉरिंटीन किया गया आगरा में एतियार बठाए गये ताज महल और आगरा फोर्ट पर entry टिकेट बंद कॉलकता पुलिस में सहला कोरुना एक IPS अफसर समेट 20 पुलिस करणचारी संक्रमित स्पूटनिक लाइट के अविजेंसी स्थिमाल की मिल सकती है आज एजासत सबचेक्ट एक्सपोर्ट का विक्टी करेगी फैसला कॉलकता में डॉक्टरों पर फूटा कोरोना बंप पॉजिटिव पाए गए NRS अस्पताल के सब्तर डॉक्टर गुच्राथ के जिनगर के जंगली इलाखे में बच्चों के लिए लॉंच हुआ वैक्सिनेशन कारिकरम डियम ने बच्चों के साथ बात चीत कर जाना हाल दूरदरास के बच्चे के टीका करण पर सोड ब्यार के खगड़िया में दुल्हन की तरह सजाये गया टीका केंत्र बच्चों में पियम मोदी को कहा शुक्त रिया हर्यारा के सिर्था में बिना वैक्सिनेशन सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा पेट्रोल और डीजल प्रशाफन ने जारी किया निर्देश यूपे में बढ़ रहे हैं कोरोना के मामले 24 गंटे में सामने आए 572 ने मरीज 2271 पर पहुचे एक्टिव मरीज जुहानिसबर्ग टेस्ट ने दक्षण अफ्रेका की पहली पारी में 35 रन पर गिरा एक विकेट मुहम्मद समी को मिली काम्याभी दिन का खेल खत्म दूसर दो रन पर खत्म ही भारत के पहली पारी कप्तान केल राहूल ने बनाए सबसे ज्यादा 50 रन पीट में तक्लीफ के चलते जुहानिसबर्ग टेस्ट से बाहर है वराट कोली अन्मा विहारी को मिला 11 में मौका फिर नाकाम होई चितिश्वर पुजारा और जिन के रहाने पुजारा ने तीन रन बनाए जबकि बिना खाता खोले आउट हुए अर जिन के रहाने अश्वर ने खेली सहसिक पारी 64 की मदद से बनाये 46 रन जैसिन ने बनाया अपना शिकार